Accounting language किसकी लैंग्वेज है, कौन से देश की लैंग्वेज है बेटा? ये हमारे देश की लैंग्वेज है। Accounting is a language of accountants, right? Accounting जो है अकाउंटेंट्स की लैंग्वेज है, तो इस लैंग्वेज को बड़े अच्छे से आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ न्यू वर्ड्स आने वाले हैं आपके सामने, जिसका मतलब अगर आपको नहीं पता तो you have not learn the actual concepts. तो कॉन्सेप्ट्स पढ़ने के लिए आपको उनका बहुत डीप मीनिंग पता होना चाहिए। तो थोड़ा सा बोर कर सकता हूं मैं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा ना ही करूं। लास्ट क्लास के अंदर एक फर्स्ट वर्ड हुआ था जो अच्छे से नहीं हो पाया था, आज मैं उसको और अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूं, ठीक है। तो आज हमारी पूरी क्लास सिर्फ इस एक वर्ड के बारे में लग सकती है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। क्या है जरा देखना मैंने क्या लिखा है, सारे मिलकर बोलो क्या लिखा है, ठीक है।
Assets.
तो एसेट्स क्या होती हैं बेटा? जब भी हम क्लास के अंदर बात करें एसेट्स क्या होती है, तो आपने छूटते ही बोलना है सर एसेट्स होती हैं अच्छी चीज, अच्छी चीजें।
इन्वेस्टमेंट.
Sir FEB.
आते हैं, आते हैं, आते हैं, अरे सब छोड़ दो, सब मोह माया है।
Anything which gives right.
एसेट्स अच्छी चीजें होती हैं सर। कभी मैं बोलूंगा एसेट क्या होती है सर, आपने बोलना है सर, सर यही जो चीजें हैं ये अच्छी चीजें हैं बिजनेस के अंदर, बाकी सब मोह माया है, एसेट्स ही अच्छी चीजें हैं। अब इसका कारण क्या है? मैंने कहा था जब भी मैं बोलूं एसेट्स क्या होती हैं तो आपने बोलना ये अच्छी चीजें होती हैं क्योंकि ये क्या है, ये है एफ ई बी, ठीक है।
FEB. Yes sir.
I am repeating, assets क्या होती है? F E B. F E B मतलब अच्छी चीजें। कैसे याद रहे, हम Accounting किसके लिए करते हैं? Accounting is for business, business के लिए Accounting करते हैं। तो एनीथिंग बिजनेस के अंदर, एनीथिंग, कोई भी चीज, कोई भी राइट, कोई भी राइट, एनीथिंग और any right possessed, possessed by the business, possessed by the business. Sir possess का मतलब क्या होता है बेटा? जो हमारा हो, जिसके हम ऑनर हो। तो हमारे हमारा बिजनेस, हमारा जो काम है, उसके पास कौन-कौन सी चीजें हैं, उसके पास कौन-कौन सी अपनी चीजें हैं, अपने अधिकार हैं, ठीक है, वो देखना है आपने। सर इन चीजों और अधिकारों का करना क्या है, ये एसेट क्यों कहलाएंगे? एनीथिंग और any right possessed by the business which provides, which gives, which gives FEB is an asset. याद रहे लैंग्वेज आपको, बिजनेस में ऐसी कोई भी चीज या कोई भी अधिकार, अधिकार पता है ना, अब तो गाना भी आ गया अधिकारों पर, बताओ कौन सा गाना जो पहले बताएगा वो जीतेगा। हाँ जी, सो अधिकार, अधिकार मतलब या तो हमारे पास कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमारे बिजनेस में जो हम ओन करते हैं, या फिर हमारे पास कुछ ऐसे राइट्स हैं जो हमें एफ ई बी देंगे। Sir what is the meaning of FEB? FEB stands for future economic बेनिफिट्स। याद रहे, कोई भी पूछे, कोई भी पूछे कि एसेट्स क्या होती हैं तो आपने यही बोलना है, F E B is an asset. Anything जिससे मुझे एफ ई बी मिलेगा, ए, कोई भी राइट जिससे मुझे एफ ई बी मिलेगा वो मेरे लिए एसेट होगी, ठीक है। और ये अच्छी चीजें क्यों? क्योंकि इससे बेनिफिट्स मिल रहे हैं, future economic benefits. What is future economic benefit sir? Future economic benefits का मतलब होता है भविष्य में ये चीजें आपको फायदा देंगी, भविष्य में ये फाइनेंशियल बेनिफिट्स। वेट खुश, वेट, वेट, अभी पूछूँगा क्वेरीज, क्वेरीज अभी मैं लूँगा आपकी, ठीक है। फायदे, ऐसी कोई भी चीज जिससे आपको भविष्य में फायदा मिलने वाला है, आगे फायदा मिलने वाला है। याद रहे, I repeat, कब फायदा मिलेगा? आगे मिलेगा। चीजें कब है? आज आपके पास हैं। फायदा कब देंगी? आगे देंगी। मतलब अभी फायदा लिया नहीं है, अभी फायदा मिलना है, ठीक है, अभी हमें मिलना है। क्या मिलना है? फायदा मिलना है। तो फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स मतलब भविष्य में फायदे मिलेंगे। याद रहे, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स, ऐसी कोई भी चीज जिससे आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिलते हैं, ठीक है। कौन से benefits? Financial benefits, money value, ठीक है। याद रहे, फायदे मिलते हैं, फायदे का मतलब नहीं आपको खुशी मिलती है इससे आप तंदुरुस्त होते हो, ऐसे फायदे नहीं चाहिए हमें। हमें ऐसे फायदे चाहिए जो जिनकी कुछ मनी वैल्यू हो, ठीक है। ऐसी कोई भी चीज जिससे मॉनिटरी बेनिफिट्स हो, पैसा मिले या पैसे की इक्वल कुछ बेनिफिट्स मिले। सर फटाफट इसकी एग्जाम्पल बता दो, लिस्ट ऑफ एग्जाम्पल मैं यहाँ लिखने वाला हूँ, जरा एक दो लाइन और ऐड कर लेते हैं, ठीक है, फिर और ज्यादा मजा आएगा। देखिए, I repeat, ऐसी कोई भी चीज है, कोई भी अधिकार जिससे हमें फ्यूचर में मॉनिटरी बेनिफिट मिलते हैं, और ऐसी कोई भी चीज, anything which is cash, which is cash और इक्विवेलेंट टू कैश। बिजनेस में ऐसी कोई भी चीज जो कैश है या कैश के समान है, कैश के इक्वल है, कैश के इक्वल ट्रीट करी जाती है, वो हमारे लिए एसेट है, is an asset, ठीक है। दूसरी बात, एसेट्स ये चीजें can be short term और लॉन्ग टर्म। ये एसेट्स आपके पास बिजनेस में शॉर्ट टर्म के लिए भी हो सकती हैं और लॉन्ग टर्म के लिए भी, मतलब लंबे समय तक भी रह सकती है और कम समय तक भी रह सकती है, लेकिन देंगी ये फ्यूचर में फायदे। क्लियर है? आगे मतलब आज अगर आपके पास कोई चीज है, आपको कल फायदा मिलेगा इसका, ठीक है, नेक्स्ट ईयर फायदा मिलेगा, तो वो आपके लिए एसेट है, फायदे भी लिए नहीं है, ठीक है। उसके बाद सर और एक आधा पॉइंट बता दो। देखिए, assets can be visible, visible का उल्टा क्या होता है मुझे पता नहीं है, अपोजिट वर्ड था, मैं फेल हो गया था क्लास में।
ठीक है, कोई जवाब ही नहीं। विजिबल का उल्टा होता है इनविजिबल, ठीक है, विजिबल का उल्टा होता है इनविजिबल। सर विजिबल इनविजिबल ये क्या Accounting में इनको क्या बोलेंगे? अब आ जाओ Accounting वर्ड्स पे। विजिबल जो एसेट्स होती है, जो हमें दिखती है, उनको हम बोलते हैं टैंजिबल एसेट्स। जो इनविजिबल होती है उनको हम बोलते हैं इंटैंजिबल। सर चीजें इंटैंजिबल भी हो सकती हैं बेटा, चीजें इंटैंजिबल नहीं हो सकती, राइट्स हो सकते हैं। राइट्स कौन सा दिखते हैं किसी को दिखाना? राइट्स है किसी के पास? नहीं। Shiksha At Scholars का ऑनर हूं मैं, मेरे पास राइट है उसका, ठीक है। तो क्या वो विजिबल है? मैं कहां से दिखाऊं? देखो ये, ये यहाँ ये चीज प्रूव कर रही है मैं ऑनर हूं, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। तो राइट्स होती हैं, बेनिफिट्स होते हैं, वो इनविजिबल और विजिबल दोनों ही होते हैं। क्लियर है? चले आगे, ठीक है। उसके बाद अच्छा सर शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म को अकाउंट्स के अंदर क्या बोलते हैं बेटा? शॉर्ट टर्म को बोलते हैं करंट और लॉन्ग टर्म को बोलते हैं नॉन करंट। सर करंट मतलब जो बिजली का मीटर लगा हुआ है वो वाला करंट? नहीं नहीं नहीं, Accounting लैंग्वेज में शॉर्ट टर्म को हम करंट, करंट बोलते हैं और लॉन्ग टर्म को नॉन करंट बोलते हैं। जो लंबे समय तक चीजें रहने वाली उनको बोलते हैं करंट, सॉरी नॉन करंट। जो कम टाइम तक रहने वाली that is called non current, ठीक है। हाँ जी, सो अब हम चलते हैं एसेट्स के एग्जाम्पल पर। मैंने क्या कहा था, फ्यूचर में ऐसी कौन सी चीजें हैं जो फ्यूचर में जिनकी मनी वैल्यू हो। तो मैंने लास्ट क्लास के अंदर बोला था, सोचो कि अगर आप अपने ऑफिस में भी बैठे हो, जहां भी आप बैठे हो वो आपका ऑफिस है, तो आप अपने आसपास जितनी मर्जी चीजें देख लो, आपको एसेट पता चल जाएगी ये एसेट्स है या नहीं, क्या इनकी मनी वैल्यू है। अगर किसी चीज की मनी वैल्यू है, कोई राइट की मनी वैल्यू, तो वो एसेट है। अब मैं बात करने वाला हूं कुछ एसेट्स की जो विजिबल हैं। यहां विजिबल वाली मैं ऊपर लिखूंगा, जिनको हम अकाउंट्स के अंदर क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं?
टेंजिबल।
टैंजिबल। क्या बोलते हैं?
Tangible.
Tangible, जो दिखती हैं, टैंजिबल एसेट्स, राइट। तो टैंजिबल एसेट्स की एग्जांपल दूंगा, फिर हम चलेंगे इनटैंजिबल एसेट्स पे। अब सर टैंजिबल एसेट में क्या है बेटा, सबसे पहले तो आपके पास जो कैश है, मनी, बैंक में जो बैलेंस है, ये तो अपने आप में मनी वैल्यूज है। मनी तो हमेशा एसेट है, ठीक है। जो पैसा दे वो एसेट, जो पैसा है आपके पास वो भी एसेट। अब सर और क्या क्या है, अगर आपके पास लैंड है, जमीन रखी हुई है कहीं, आपके पास कोई बिल्डिंग है, जैसे अगर कोई हमारा ऑफिस है, शॉप है, तो लैंड मतलब जमीन, बिल्डिंग मतलब जो हमने बिल्डिंग बनाई उसके ऊपर। कंप्यूटर, सर कंप्यूटर भी एसेट है। सर जिस मोबाइल फोन पे हम क्लासेस देखते हैं, टैबलेट्स पे क्लासेस देखते हैं, ठीक है, याद रहे बस एक ही कंडीशन है, पर्सनल नहीं, बिजनेस में, ठीक है, वी आर डूइंग बिजनेस और बिजनेस ने खरीदी हुई है चीजें, तो बिजनेस की ये चीजें Exactly, machines and equipments.
Some machines.
Machines के साथ साथ इक्विपमेंट्स भी आते हैं, औजार आते हैं छोटे छोटे, और क्या आते हैं, लूज टूल्स। लूज टूल्स क्या होते हैं सर? बेटा लूज टूल्स चाबी, हथौड़ा, छोटे छोटे जो, अ, टूल्स होते हैं जिससे हम रिपेयर करते हैं कुछ चीजें। और क्या क्या आता है, मोटर व्हीकल्स, गाड़ी, बाइक, स्कूटी, साइकिल, इनफैक्ट अच्छा साइकिल में motor vehicle, cycle motor vehicle में नहीं आती, ओके। और बताइए, और बताइए सर, कुछ ऐसा एग्जाम्पल दो जो किसी ने ना दिया हो अभी तक। ये क्या लिखा मैंने, इसको मैं स्पेल कर रहा हूँ, फिर आप मुझे पढ़ के this is okay very good.
मैंने भी डेटर ही बोला था।
D debtors के अंदर B silent, this is debtors, debtors नहीं होता। अब हमने समझना क्या है, डेटर्स होते कौन है? ये बेटा अच्छे लोग होते हैं, ठीक है, दे आर नाइस पीपल। कारण क्या है, ये आपको पैसा देने वाले लोग हैं। एसेट्स मतलब जो बेनिफिट्स है, तो डेटर्स लोग हैं, पर्सन्स हैं, पर्सन आदमी, व्यक्ति। ये कौन से पर्सन है जिनसे आपने पैसा लेना है, ठीक है, लिख लेना। डेटर्स अच्छे लोग हैं। जब भी मैं बोलूँगा डेटर्स कौन होते हैं, आप बोलोगे अच्छे लोग, पैसा देने वाले लोग। हमने इनसे पैसा लेना है। कारण सर क्यों लेना है? कोई भी कारण हो सकता है। क्या पता हमने इनको उधार दिया हो, क्या पता हमने इनको उधार पे गुड्स दिए हो, गुड्स उधार पे माल बेचा हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने आप सबसे फीस लेनी है तो आप लोग कौन बन गए मेरे लिए? बहुत अच्छे अच्छे बच्चे बन गए, है ना। मैं कहूँगा कितने अच्छे बच्चे हैं, चलो लाओ लाओ फीस लाओ फीस लाओ, ठीक है। You all are will become my debtors, ठीक है। तो ऐसा कोई भी इंसान जिसको मैं सर्विस दे चुका हूं और उससे मैंने पैसा लेना है, ही इज माई डेटर, ठीक है। क्लियर है? आई होप। हाँ जी, नेक्स्ट वर्ड बताया स्टॉक। स्टॉक क्या होता है? जब भी आप स्टॉक बोलेंगे ना तो याद रहे आपने बोलना है स्टॉक ऑफ गुड्स। पहली चीज, आपने जब भी याद, जब भी स्टॉक वर्ड बोलना है स्टॉक ऑफ गुड्स। सर ये स्टॉक ऑफ गुड्स क्या होता है? ये जो एडिशनल वर्ड्स हैं जैसे डेटर्स हो गया या स्टॉक ऑफ गुड्स हो गए, इनकी एक्सप्लेनेशन कि ये क्या होते हैं, ये आप पेज जो रजिस्टर है उसके ऊपर खाली स्पेस होता है ना, वहां पर आप इसका मीनिंग लिखिए ताकि आपको क्लियर हो जाए। तो मैं स्टॉक ऑफ गुड्स आपको बताने वाला हूं। बेटा याद रहे, अभी तक कई लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं, बहुत सारी चीजें कर ले, पढ़ाई कर लेते हैं, लेकिन वो स्टॉक ऑफ गुड्स को एक्सप्लेन नहीं कर पाते, बिलीव मी। नहीं तो आपके सीनियर्स हो, आप उनसे पूछना, जो ज्यादा अच्छे से नहीं पढ़ते उनको नहीं समझ आता। याद रहे बिजनेस के अंदर स्टॉक ऑफ गुड्स का एक ही मतलब है, मेरे पास जिस चीज का मैं व्यापार कर रहा हूं, जिस चीज को मैंने खरीदा है बेचने के लिए, आई रिपीट, मैंने किसी चीज को, जिस चीज का मैं काम कर रहा हूं, सपोज फॉर एग्जाम्पल मेरे मोबाइल फोन की शॉप है, मैं बड़े सारे मोबाइल खरीदता हूं, उन्हें बेचता हूं, तो जो ये मोबाइल मैं खरीदता हूं ना, ठीक है, दैट इज कॉल्ड गुड्स, वो मेरे लिए गुड्स हैं। आई रिपीट, ऐसी कोई भी आइटम जिसको मैं बेचने के लिए खरीद रहा हूं उनको मैं बोलता हूं गुड्स। लिख, लिखेंगे आप लोग मेरे साथ, goods. These are the items, these are the items in which a business deals, in which a business deals or trades, ठीक है। ये वो आइटम्स हैं जिसमें हम डील करते हैं, ट्रेड करते हैं, या फिर इसको ऐसे लिखते हैं, और these are the items which is bought, which is bought for resale, for resale, ठीक है। याद रहे ऐसी कोई आइटम जिसको हम दोबारा बेचने के लिए खरीद रहे हैं, ठीक है, जिसको हम दोबारा बेचने के लिए रीसेल के लिए खरीद रहे हैं। मैं रीसेल को थोड़ा सा हाईलाइट करता हूँ, रीसेल के लिए खरीद रहे हैं वो हमारे लिए गुड्स होंगे। अगर मैं ये मोबाइल फोन अपने लिए खरीद रहा हूं, बिजनेस के लिए खरीद रहा हूं, तो ये गुड्स नहीं है, ये एसेट है लेकिन गुड्स नहीं है। मोबाइल फोन एसेट है, गुड्स नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर ये मोबाइल फोन का काम ही मेरा मोबाइल फोन का है तो ये मोबाइल फोन मेरे लिए गुड्स हो गए, ठीक, क्योंकि मैंने इसे खरीदा किस लिए, यूज के लिए नहीं खरीदा, मैंने इसे बेचने के लिए खरीदा। सर अगर मैं लैपटॉप खरीद रहा हूँ वो एसेट है, बिल्कुल है। सर क्या हम उसको गुड्स नहीं बोलेंगे? बेटा अगर आप उसको बेचने के लिए खरीदो, अगर आपका काम है लैपटॉप बेचना, तो वो आपके लिए गुड्स है। सर मैंने अपने ऑफिस के लिए फर्नीचर लिया, बताओ क्या वो मेरे लिए गुड्स होंगे, हाँ या ना? जो पहले आंसर देगा। तो गुड्स को डिफाइन करने का एक लौता तरीका ये है, सबसे पहले आप देखो बिजनेस किस चीज का है। जिस चीज का बिजनेस है अगर हम उसी चीज का व्यापार कर रहे हैं तो वो मेरे लिए गुड्स हैं। उसके बाद कोई भी आइटम है वो गुड्स नहीं है। फर्नीचर वाला फर्नीचर खरीद रहा है बेचने के लिए तो उसके लिए वो गुड्स हैं। ज्वेलरी वाला ज्वेलरी खरीद रहा है बेचने के लिए तो उसके लिए गुड्स हैं। प्रॉपर्टी डीलर बिल्डिंग्स खरीदता है और उसे बेच देता है, वो उसके लिए गुड्स हैं। डीएलएफ वाला, मोती नगर के पास डीएलएफ है, पता होगा कमल को, ठीक है। डीएलएफ के जो फ्लैट्स हैं उसने बनाए किस लिए, बेचने के लिए, वो उसके लिए क्या है, गुड्स हैं, सेल करने के लिए बनाए, राइट, क्लियर है। तो डिपेंड करता है आपका नेचर ऑफ बिजनेस क्या है।
सर
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। अगर आपका नेचर ऑफ बिजनेस है कि आप उसको सेल करें, खरीदें, बेचे, खरीदे, बेचे, खरीदे, बेचे, तो वो आइटम्स आपके लिए गुड्स होंगे, अदरवाइज नहीं होंगी। अब दूसरा एग्जाम्पल, कंफ्यूजन यहाँ आती है। मैं फर्नीचर का काम भी करता हूँ, मैंने कुछ फर्नीचर लिया अपनी दुकान पे अपने बिजनेस के लिए और कुछ फर्नीचर लिया व्यापार करने के लिए। तो जो फर्नीचर मैंने अपनी दुकान में बिजनेस के लिए रखा हुआ है वो मेरे लिए एसेट तो होगा लेकिन गुड्स नहीं होगा, और जिसे मैं खरीदने बेचने के लिए रख रहा हूँ that will be an that will be goods. दूसरा एग्जाम्पल, मेरा गाड़ियों का शोरूम है लेकिन मेरे पास अपनी भी एक गाड़ी है बिजनेस के लिए, मैंने आने जाने के लिए ली हुई है। वो जो मेरी अपनी गाड़ी है वो मेरे लिए गुड्स का पार्ट नहीं है, लेकिन जो मेरे शोरूम में खड़ी हुई बाकी गाड़ियां जो सेल के लिए अवेलेबल हैं वो गुड्स का पार्ट है, ठीक है। तो विजिबल एसेट्स के कुछ एग्जाम्पल्स हमने पढ़ लिए, ठीक है। कुछ चीजें और मैं आपको बताता हूं। देखिए, स्टॉक ऑफ गुड्स हो गया, ये हमारे लिए एसेट हुई। उसके बाद देखिए, मैंने अगर किसी को एडवांस दिया हुआ है, advance paid to others, advance paid to others, फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने किसी एम्प्लॉय को सैलरी एडवांस में दे दी, मैंने किसी से फर्नीचर लेना था, उसको मैं एडवांस देकर आया हूँ। उन लोगों ने मुझे अभी अपनी सर्विस नहीं दी, ना मुझे अभी कोई माल सप्लाई करा तो वो भी मेरे लिए एसेट है। सर, कैसे हुई एसेट? ये एसेट ऐसे हुई क्योंकि एसेट का बेसिक मीनिंग ही क्या है? फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट। ये जो आपने पैसा दिया है, इसका फ्यूचर में आपको फ़ायदा मिलना है, ठीक है? फ्यूचर में फ़ायदा मिलना है तो वो it becomes your asset. Clear है? दूसरी बात, दूसरा, मैंने अपना पार्ट ऑफ़ वर्क कंप्लीट कर दिया। मैं छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ। मैंने आपको ट्यूशन पढ़ा दी, एक महीना ट्यूशन पढ़ा दी, और लेट से एक बच्चे की फ़ीस है तीन हज़ार रुपए महीना, ठीक है? अभी उसने फ़ीस जमा नहीं कराई थी, मैंने उसको एक महीना ट्यूशन पढ़ा दिया। क्या मैंने उस बच्चे से पैसा लेना है? राइट तो वो मेरे लिए क्या बन गया?
Yes sir.
Debtors debtors वो डेटर बन गया।
Yes sir.
तो मेरा एग्ज़ाम्पल थोड़ा डेटर से रिलेटेड ही है। अब मैंने अपने किसी जानने वाले कस्टमर को मेरी दुकान पे कोई, क्योंकि मैं बिज़नेस की बात करूँगा, मैं बिज़नेस के बाहर की बात नहीं करूँगा, ठीक है? मैं शॉप पर बैठा हुआ था, मेरा कोई जानने वाला कस्टमर था, वो सामान लेने आता रहता था, उसने मुझसे अचानक बीस हज़ार रुपये उधार मांग लिए। कितने पैसे उधार मांग लिए? मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, बीस हज़ार रुपये उधार मांग लिए। मैंने कहा, देखो जी, मैं वैसे तो किसी को उधार देता नहीं, लेकिन आपको ज़रूरत है तो मैं आपको उधार दे देता हूँ। लेकिन मैंने कहा, मैं आपसे दो हज़ार रुपये इंटरेस्ट लूँगा। दो हज़ार रुपये क्या लूँगा? इंटरेस्ट।
Interest.
ठीक है, और वो दो हज़ार जो इंटरेस्ट होगा वो पर मंथ होगा, एक महीने का। अब एक महीना निकल गया, मैंने उसको फ़ोन करा, मैंने कहा ट्रिंग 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 ट्रिंग, मैंने ये नहीं बोला, मतलब फिर तो फ़ोन ने बोला। मैंने कहा हाँ जी शर्मा जी, आपका ब्याज आपने देना था, आपने मुझसे बीस हज़ार रुपये उधार लिए, दो हज़ार रुपये इस महीने का ब्याज रह गया। वो कहता जी मैं आपको कुछ दिनों में देता हूँ। ठीक है, ऐसे करते करते कुछ दिन हो गए। अब एक बात बताओ, क्या वो ब्याज मैं अर्न कर चुका हूँ? हाँ या ना? मैंने कमा लिया वो ब्याज? तो अगर हमने कोई मनी अर्न कर ली है लेकिन वो मिला नहीं है पैसा अभी, that is called accrued income. क्या बोलते हैं हम उसको? एक्रूड इनकम। हालाँकि हम इस पर बाद में ही बहुत अच्छे से बात करेंगे क्योंकि एक बिग टॉपिक है। एक्रूड इनकम का मतलब होता है अर्न्ड, पैसा आपने कमा लिया but yet but not yet received, money आपको अभी नहीं मिली, पैसा आप कमा चुके हो। फॉर एग्जाम्पल, छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं और, आपने किसी कंपनी के शेयर लिए, लेट से आपने किसी कंपनी के एक लाख रुपए के शेयर ले लिए, कंपनी को प्रॉफिट हुआ, कंपनी ने कहा हम आपको दस हज़ार रुपए का बोनस देंगे।
बोनस देंगे, ठीक है? तो वो जो बोनस है अभी मिला नहीं आपको, that is called your accrued income. आपने तो कमा लिया ना, कंपनी जब देगी तो वो एक्रूड इनकम आपको कैश में मिल जाएगी, लेकिन जो पैसा हम कमा लेते हैं हमें मिला नहीं होता। हालाँकि इस पे बाद में ही बहुत अच्छे से मैं एक्सप्लेन करूँगा, लेकिन अभी आपने ये समझना है कि अगर आपने कोई काम कर लिया है और उसका पैसा आपको नहीं मिला, या तो वो डेटर्स कहलाता है या फिर उसको हम एक्रूड इनकम में डालते हैं। क्लियर है? चले हम आगे चल सकते हैं। सर फटाफट बता दो अब इनविजिबल एसेट्स कौन सी होती है जो दिखती नहीं है। अब उन एसेट्स को हम क्या बोलते हैं? Intangible assets. सर एक बात बताओ, ऐसी कौन सी चीज है जो दिखती नहीं है लेकिन एसेट है? याद रहे, जब भी आपसे कोई पूछेगा इंटैंजिबल एसेट्स तो आपने बोला इनविजिबल एसेट्स होती हैं, ठीक है, और उसको एक्सप्लेन करना है assets, assets which are not, which do not exist physically, which do not exist physically, ये फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करती, आपको दिखेंगी नहीं। सर तो एसेट कैसी हुई? But their benefits, but their benefits can be felt और अवेल्ड, उनके बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। सर बताओ ऐसी कौन-कौन सी एसेट है? बेटा आपकी बिजनेस की गुडविल, हाँ जी गुडविल, गुडविल का मतलब क्या होता है बेटा? गुडविल का मतलब होता है ब्रांड वैल्यू। आपकी मार्केट में ब्रांड वैल्यू क्या है? जैसे एडिडास, नाइकी, रीबॉक, इनकी ब्रांड वैल्यू है ना, माइक्रोसॉफ्ट, ये ब्रांड्स हैं, इनकी ब्रांड वैल्यू है। इन्होंने ब्रांड वैल्यू कैसे बनाई? इन्होंने ब्रांड वैल्यू बनाई मेरी तरह। कैसे? हार्ड वर्क करके, अपने कैंडिडेट्स को उनकी सेटिस्फैक्शन के अकॉर्डिंगली फैसिलिटीज देकर। तो ये होती है good reputation of a business, good reputation और good brand image of a business. Sir इसका तो फायदा होता ही है, तो ये हमारे लिए क्या हुई? एसेट, ठीक है, goodwill is an asset. Second thing बेटा, आपने देखा होगा हर ब्रांड का अपना एक मार्क होता है, अपना एक डिजाइन होता है, उसको हम बोलते हैं ट्रेडमार्क, ठीक है। वो ट्रेडमार्क के राइट्स उसी के पास होते हैं, वो ब्रांड यूज करेगा, कोई और नहीं कर पाएगा, ठीक है। और अगर लाइक मर्सिडीज, मर्सिडीज कैसा होता है? मर्सिडीज का कुछ इस तरीके का लोगो होता है, ठीक है। मैंने थोड़ा ज्यादा सुंदर बना दिया, बुरा मत मानना, मर्सिडीज कहीं किसी को जाके बोलो मेरे केस डाल दें, ठीक है। तो वो मर्सिडीज जो लोगो, जिस गाड़ी पे ये वाला लोगो होगा तो वो आइडेंटिफाई हो जाती है कि यार ये तो मर्सिडीज है। या फिर किसी के पास अगर सपोज ऑडी है तो वो जीरो जीरो जो मतलब जो चार बार फेल हो उसके पास ऑडी होती है, चार छल्ले होते हैं ना, ठीक है। तो अब ये वाले जो मार्क्स हैं ये हर गाड़ी पे नहीं हो सकते, तो ये आइडेंटिफाई करते हैं कि भाई ये ब्रांड इस ब्रांड की गाड़ी है, इस ब्रांड का ये प्रोडक्ट है।
ठीक है, आपको मेरी आवाज आ रही है? तो इन दैट केस ये हमें हेल्प करते हैं उस ब्रांड की इमेज बनाने में और एक्स्ट्रा पैसा कमाने में, ठीक है, ब्रांड वैल्यू जनरेट करने में। तो इस तरीके के ट्रेडमार्क राइट्स या ट्रेड नेम हो गए। फिर कुछ लोग राइट्स ले लेते हैं कि उनकी बनाई हुई चीज कोई कॉपी ना कर पाए। वेरी नाइस। तो कुछ लोग जो होते हैं फॉर कुछ डिजाइन्स को या फिर अपनी किसी टेक्नोलॉजी का कॉपीराइट ले लेते हैं, राइट्स ले लेते हैं, वो टेक्नोलॉजी या वो कोई डिजाइन कोई और यूज नहीं कर सकता। ठीक है, एक छोटा सा एग्जाम्पल और पॉपुलर एग्जाम्पल लेता हूँ, एप्पल। एप्पल का डिजाइन देख रहे हैं आप, नोकिया के फोन पे नहीं आ सकता, नोकिया का एप्पल के फोन पे नहीं आ सकता, बिकॉज वो उनके आइडेंटिटी मार्क्स हैं। ठीक है, एप्पल की जो टेक्नोलॉजी है, जो एप्पल की मैक वाली टेक्नोलॉजी है, वो उसने पेटेंट करा रखी है, पेटेंट राइट्स, उसके अलावा कोई और यूज नहीं कर सकता। ठीक है, तो इस तरह के जो राइट्स होते हैं वो बिजनेस में दिखते तो नहीं है, लेकिन उससे हमें बेनिफिट्स मिलते हैं। लाइक एप्पल के जो यूजर्स हैं वो एप्पल, वो बेनिफिट्स उसको, वो फीचर एप्पल में मिलेंगे, किसी और फोन में मिलते नहीं, क्योंकि वो पेटेंट कराए हुए हैं। ठीक है, कॉपीराइट लिए हुए हैं उसके। These are few examples of intangible assets. कोई डाउट है तो पूछ लो।
सर हम वो feature
Now we are moving toward our second word of accounting language, that is liabilities. ठीक है, या ऐसा करते हैं, लायबिलिटी से पहले हम एक और वर्ड है दैट इज कॉल्ड कैपिटल। हम कैपिटल के बारे में समझेंगे। ठीक है, व्हाट इज कैपिटल? कैपिटल क्या होती है? देखिए, ये रहा एक ऑनर, ठीक है, ये है एक पर्सन। अब ये बिजनेस शुरू कर रहा है, ठीक है, बिजनेस शुरू करेगा तो ये बिजनेस का क्या कहलाएगा? मालिक कहलाएगा। अब इसने एक बिजनेस शुरू करा, ठीक है, अब मुझे ऐसे ही शॉप वॉप सब ऐसी बनानी आती है। इसने बिजनेस शुरू करते टाइम अपने बिजनेस के अंदर दस लाख रुपए लगाए। सर, इसने दस लाख रुपए कैश लगाए, कैश और काइंड दोनों मिला के। कैश का मतलब क्या होता है? पैसा, नकद। काइंड मतलब चीजें। तो टोटल जो पैसा, टोटल जो इसने एसेट्स लगाई दस लाख रुपए की लगाई, कुछ कैश थी और कुछ काइंड में थी। तो जो पैसा एक ऑनर अपने पास से, जो पैसा एक ऑनर अपने पास से बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करता है, उसी को हम बोलते हैं कैपिटल। क्या बोलते हैं?
सर
कैपिटल।
कैपिटल। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
कैपिटल।
हाँ जी, देखिए, तो कैपिटल को हम एक्सप्लेन कैसे करेंगे? तो लिखेंगे amounts, amount invested by the business, invested by the owner in the business ठीक है, जो भी पैसा, ठीक है, अमाउंट इन कैश और काइंड, कोई भी चीज अगर ऑनर अपने पास से बिजनेस के अंदर लगा रहा है तो कहा जाता है कि वो उसने इतनी कैपिटल बिजनेस के अंदर डाली। मैं छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूं, आपको क्लियर हो जाएगा। मेरे एक दोस्त थे शर्मा जी, ठीक है, शर्मा जी ने बिजनेस शुरू करा, ठीक है, शर्मा जी बिजनेस शुरू करते हैं। शर्मा जी कहते हैं कि शैंकी सर आप ही मेरे अकाउंटेंट बन जाओ। मैंने कहा ठीक है सर, एक बात बताओ, बिजनेस आप शुरू करोगे, बिजनेस में क्या क्या लगा रहे हो? उन्होंने कहा मैं लगा रहा हूँ कैश दो लाख रुपए और मेरे पास कुछ मशीनें पड़ी हुई हैं घर पे। कहाँ पड़ी हुई हैं? घर पे, पांच लाख रुपए की। मैंने कहा शर्मा जी आप ही की है ना? शर्मा जी कहते हैं हाँ हाँ ये तो मेरी ही मशीन है। मैंने कहा इसका मतलब आप बिजनेस के अंदर टोटल कितने रिसोर्सेज इन्वेस्ट कर रहे हो? शर्मा जी ने कहा सात लाख के। तो मैंने कहा दिस इज योर कैपिटल, ठीक है। This was my first example. अभी मैं क्वेरीज लूंगा, मेरा दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। शर्मा जी को देखा देखी वर्मा जी ने भी काम शुरू कर दिया। वर्मा जी ने कहा शैंकी सर आप अकाउंटेंट हो, आप शर्मा जी की Accounting कर रहे हो, मेरी भी कर दो। मैंने कहा वर्मा जी आपने बिजनेस अभी शुरू करे कितने से? कह रहे हैं मैंने एक लाख रुपए कैश लगाया अपना, उसके बाद मेरे पास कुछ मशीनें पड़ी हुई थी घर पे ही, दो लाख रुपए की वो लगा रहा हूं, और मेरे पास कुछ स्टॉक पड़ा हुआ था तीन लाख रुपए का, मैं वो भी लगा रहा हूं, और हाँ मैं सोच रहा हूं मेरे पास एक बाइक है, ठीक है, वो भी मैं बिजनेस में यूज कर लूं जो पचास हजार रुपए की है। अब मुझे बताइए वर्मा जी ने बिजनेस के अंदर टोटल कितना पैसा लगाया? आंसर में capital is six lakh fifty thousand. क्या दिख रहा है आपको वर्मा जी के अलावा किसी और ने यहाँ पैसा लगाया? नहीं। तो कैपिटल जो ऑनर, वर्मा जी कौन है? ऑनर है। ऑनर जो पैसा बिजनेस के अंदर लगा रहा है दैट इज कॉल्ड कैपिटल। अपने पास से जो मैंने पैसा लगाया दैट इज कॉल्ड कैपिटल। और कैपिटल का दूसरा नाम होता है, कैपिटल का दूसरा नाम लिख लेंगे आप यहाँ पे, इसको हम बोलते हैं ओनर्स फंड, ठीक है। इसका एक और नाम होता है, इसको हम बोलते हैं ओनर्स इक्विटी। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं own funds, owned funds. Owned का मतलब क्या होता है? मेरे खुद के, जो पैसा जो रिसोर्सेज मेरे खुद के हैं, दैट इज कॉल्ड कैपिटल, ठीक है। सर एक एग्जांपल और दे दो, ये थोड़ा हट के देना सर। डॉली जी, ठीक है, ये भी मेरी एक दोस्त थी, ठीक है। डॉली जी ने भी कहा सब बिजनेस करें, मैं क्यों पीछे हटूं, ठीक है। भारतीय नारी, भारतीय नारी कैसे हट जाएगी? तो डॉली जी ने भी एक शॉप खोल ही ली। डॉली जी ने अपने पास से कैश लगाया दो लाख रुपए, ठीक है, और इनके पास भी कुछ स्टॉक पड़ा हुआ था तीन लाख रुपए का। इसके साथ साथ इन्होंने बैंक से एक लोन लिया, बैंक से एक लोन लिया पाँच लाख रुपए का, ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि डॉली जी ने बिजनेस के अंदर टोटल कितना पैसा लगाया, कितनी हम, मैंने वर्ड यूज करा टोटल कितना है, तो टोटल, टोटल मेरे बिजनेस के अंदर लगा हुआ है दस लाख रुपए, मतलब डॉली जी के बिजनेस में। डॉली जी पूछेंगी मेरे बिजनेस में कितना, कितनी इन्वेस्टमेंट है, तो क्या बोल बताएँगे हम, दस लाख ही बताएँगे ना। अब क्वेश्चन राइज होता है डॉली जी ने अपने पास से कितना पैसा लगाया, उसको हम क्या बोलते हैं, कैपिटल। तो अगर कोई पूछेगा डॉली जी आपने अपना कितना पैसा लगाया, तो आंसर क्या आएगा, that is five lakh, right sir.
Five lakh.
तो ये जो पाँच लाख रुपए बेटा, यही तो होती है हमारी liabilities. That is not my own funds, this is borrowed funds. अच्छा सर, ये जो आप वर्ड लिखते लिखते बीच में मिटा दिया था वो यही था। पहले आपने समझाया अपना पैसा लगाया तो कैपिटल, उधार मांग के लगाया तो लायबिलिटीज। क्लियर है ये बात? हाँ जी। थर्ड इज लायबिलिटीज। लायबिलिटीज को बेटा हिंदी में हम बोलते हैं उधार, ठीक है। जिसने लिया उधार उसका नहीं हो सकता उधार, ठीक है। ये उधार है, पैसा बोरो करना। तो आप लिखेंगे लायबिलिटी का मतलब क्या होता है, ऐसा कोई भी अमाउंट जो हमने किसी को लौटाना है, हमने उधार लिया हुआ है, ठीक है। लिखिए amount owed to outsiders. Sir ये ओड टू वर्ड का मतलब क्या होता है, किसी को पता है क्या? ओड टू वर्ड का मतलब होता है उधार लेना। आपने उधार लिया हुआ है, किससे लिया हुआ? आउटसाइडर से। सर ये आउटसाइडर कौन होते हैं बेटा? Except honour, except honour, everyone is, everyone is an outsider. आप किसी और का पैसा लोगे तो समझ लो आपने आउटसाइडर का लिया हुआ है, चाहे वो कोई भी हो, ठीक है। सर इसको थोड़ा और लिख सकते हैं क्या, हम एड ऑन कर सकते हैं, तो लिखेंगे अमाउंट बोरोड और पेबल टू आउटसाइडर्स। जो भी पैसा हमने आउटसाइडर्स को लौटाना है, that is a liability, is a liability. Sir ये लायबिलिटी की भी कुछ कैटेगरी होती है क्या? बिल्कुल, लायबिलिटी की भी दो कैटेगरी हैं। Liability can be short term and long term. Liability short term भी हो सकती है, लॉन्ग टर्म भी। फॉर एग्जाम्पल बिजली का बिल अभी पे करना है, किया नहीं तो वो भी एक लायबिलिटी है, लेकिन वो शॉर्ट टर्म लायबिलिटी, जल्दी पे करना है। लेकिन अगर बैंक से लोन लिया दस साल का, उसको पे करने के लिए टाइम है, तो वो हमारी क्या बन गई, लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, ठीक है। इनका दूसरा नाम क्या होता है, शॉर्ट टर्म लायबिलिटी को बोलते हैं करंट लायबिलिटी, जो हमें विद इन शॉर्ट टाइम पे करनी है। और लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी का दूसरा नाम क्या है? नॉन करंट जिसको पे करने के लिए हमारे पास अच्छा खासा समय है, हम लंबे समय में पे कर देंगे, ठीक है?
Non current.
सर अब बताओ कौन कौन से उधार हो सकते हैं बिज़नेस के अंदर, फटाफट बता दो और फिर आज की क्लास खत्म करो, बहुत थक गए, ठीक है? बनाना शेक पीना बेटा आज की क्लास के बाद, आज की क्लास थोड़ी हैवी हो गई, ठीक है? सबसे पहली चीज लोन्स, अगर हमने पैसा लोन लिया हुआ है, लोन टेकन, ठीक है, लोन लिया हुआ है, लोन दिया हुआ है तो एसेट है, लिया है तो लायबिलिटी, ठीक है। उसके बाद अगर आपने कोई भी खर्चा पे नहीं करा, एम्प्लॉयज से काम करा है, सैलरी पे नहीं करी, वो भी क्या हो गया, उधार चढ़ गया सर पे। टेलीफोन का बिल पे नहीं करा, इन खर्चों को हम बोलते हैं आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। बिजली का बिल पे नहीं करा, टेलीफोन का बिल पे नहीं करा, ब्याज पे नहीं करा, इंटरेस्ट पे नहीं करा, टैक्सेस पे नहीं करे गवर्नमेंट को, तो ये सारे क्या हैं, outstanding expenses. Outstanding, sir outstanding का मतलब तो होता है बहुत अच्छा काम करना, है ना भाई। आउटस्टैंडिंग हम देखते हैं ना, डांस इंडिया डांस, कुछ शोज आ रहे होते हैं तो आउटस्टैंडिंग बोला जाता है, अरे जिसने बहुत अच्छा परफॉर्म करा हो। लेकिन यहाँ अकाउंट्स के अंदर आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है बकाया, ब क आ की मात्रा, य आ की मात्रा, बकाया। सर ये क्या लिख दिया, बकाया, ये कोई जानवर का नाम लग रहा है, इसको बोलते हैं due but not paid. Bill आ चुका है लेकिन अभी आपने पे नहीं करा, तो उसको हम बोलते हैं वो हमारी लायबिलिटी है, उधार चढ़ गया हमारे ऊपर। क्लियर है? ठीक है, अब आगे चलते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल और, खुश ने पूछा था, उसने कहा था कि सर जिससे पैसा लेना हो उसको बोलते हैं डेटर, तो जिसको पैसा देना हो उसको हम क्या बोलते हैं, क्रेडिटर्स। ठीक है, लिखेंगे आप इसको क्रेडिटर्स। अब ये क्रेडिटर्स कौन लोग होते हैं? अगर हमने किसी बंदे से उधार पे सामान लिया तो हमने उसको पैसा देना है ना, अभी दिया नहीं है, तो ये हम जनरली हम कहते हैं ये बुरे लोग। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमने इनको पैसा देना है। ठीक है, हमने इनको पैसा देना है, तो ये कौन लोग हो गए? पैसा मांगने वाले लोग, पैसा मांगने वाले लोग, मांगने नहीं लेने वाले लोग, मांगेंगे क्यों, इनका राइट बनता है। पैसा लेने वाले लोग, देने वाले लोगों को हमने एसेट लिखा, अच्छी चीजें, लेने वाले लोगों को हमने बुरी चीजें लिख दिया, लेने वाले लोग। लेना क्यों है? हमने इनसे किसी भी तरीके का कोई भी सामान उधार लिया। ठीक है, so these are the few examples. लिख तो हम बहुत सारे एग्जाम्पल सकते हैं, बहुत लंबी लिस्ट है, लेकिन अभी हम यहीं तक करते हैं, इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। देखो बेटा, अब आज की क्लास का निष्कर्ष क्या निकला, ये ये निकला कि जब भी आप बिजनेस शुरू करते हैं, ठीक है, तो बिजनेस के अंदर आप क्या डालते हैं? बिजनेस के अंदर आप डालते हैं एसेट्स।
ठीक है? वो एसेट्स कुछ कैश में होती हैं, कुछ नॉन कैश होती हैं, कुछ टेंजिबल होती है, कुछ इंटेंजिबल होती हैं, ठीक है? दूसरी बात, वो एसेट्स जो आती हैं, वो कहाँ से आती हैं? वो एसेट्स को लाने के लिए पैसा कौन देता है? ऑनर, पहला ऑनर, दूसरा आउटसाइडर, दो ही लोग हैं। या तो मैं अपना पैसा लगाऊँगा या किसी से मांग के लगाऊँगा, ठीक है? जो पैसा ऑनर ने बिज़नेस में डाला उसको हमने क्या नाम दिया? उसको हमने नाम दिया कैपिटल। और जो पैसा हमने किसी बाहर वाले से उधार लिया या किसी बाहर वाले का लौटाना है, उसको हमने क्या नाम दिया? लायबिलिटीज। तो बताओ एसेट किन चीजों से मिलके बनी?
Liability.
एसेट बनी दो चीजों से मिलके, capital plus liability. Sir school के अंदर तो ये पूरा चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम है chapter number five, that is accounting equation. तो अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर शुरू होने वाला है भाइयों और उनकी बहनों, ठीक है, मेरी भी, ठीक है, Accounting इक्वेशन। और ये क्या कहता है? ये यही तो कहता है जो अभी तक हमने पढ़ा कि हमारे बिजनेस में जो भी एसेट्स हैं वो क्या किसके इक्वल होंगी? कैपिटल प्लस लायबिलिटी के इक्वल होंगी, क्योंकि हमारे बिजनेस के अंदर जितनी भी एसेट्स हैं वो कहाँ से आई? कुछ पैसा हमने ओन फंड्स डाला, अपना पैसा डाला, और बाकी हमने बोरो करके डाला, बोरोड फंड्स। तो ये इक्वेशन, इस इक्वेशन को asset is equal to capital plus liability को हम क्या बोलते हैं? Accounting equation. और ये पूरा चैप्टर है टेन मार्क्स का, ठीक है। और आज ये प्रैक्टिकल चैप्टर हमारा शुरू होने वाला है, ठीक है। इसी के साथ मैं आपको कुछ और बातें बताता हूं कि हमारे अकाउंट्स का जो बेस है, बेस ऑफ Accounting सिस्टम, जिसने मुझे इसका आंसर दे दिया मैं मान जाऊंगा, और मैं आपको हिंट भी दे रहा हूं, मेरा Accounting सिस्टम जो है उसका नाम ये है।
Double entry book keeping system.
Sir double entry
शाबाश, तालियां आप लोगों के लिए।
Double entry
book
Double entry book keeping
book keeping system.
keeping system.
system, अपनी बुक देखेंगे तो बुक पर लिखा होता है, ठीक है। देखिए double entry book keeping system, हम इस सिस्टम को या, समझ रहे हैं, है ना भाई। एक मिनट सर, ये सिस्टम का सार बता दो फटाफट। ये सिस्टम का सार ये है कि देखिए ये हमारी Accounting इक्वेशन है जो कहती है मेरे बिजनेस के अंदर जो एसेट्स हैं या तो वो ओन्ड है या फिर वो बोरोड पैसों से आई हैं। और ये double entry book keeping system ये कहता है कि कभी भी ये इक्वेशन अनइक्वल नहीं हो सकती, एलएचएस और आरएचएस हमेशा इक्वल रहेंगे। कुछ भी कर लो, भगवान कृष्ण आ जाए या कहीं के भी कोई भी भगवान आ जाए, वो भी आके आपको बोले कि ये इक्वेशन अनइक्वल हो सकती है तो आप समझ जाना कि वो आदमी गलत आदमी है। ठीक है? तो हमेशा L H S R H S equal रहेगी। कौन कहता है? ये double entry book keeping system कहता है। क्यों कहता है? अब उसकी बात सुनिए। Double entry book keeping system ने कहा कि मेरे बिज़नेस में एसेट जितनी भी हैं, वो या तो ओन्ड है या फिर वो बोरोड हैं। मतलब capital assets is equal to capital plus liabilities है ना भाई? मेरी जेब में सपोज़ सौ रुपए रखे हुए हैं। आप पूछोगे किसके? मैं बोलूँगा यार अस्सी मेरे हैं तो मतलब बीस रुपए किसी और के हुए। क्या ये इक्वेशन कभी चेंज हो सकती है? नहीं हो सकती। तो ये कहता है L H S R H S equal क्यों रहेंगे? अब इसका मैं इसको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ठीक है। एज पर ये लिखना है आपने, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये थोड़ा सा बुकिश लैंग्वेज में लिखाऊँगा मैं। एज पर डबल एंट्री ये नोट्स बन रहे हैं आपके। Book keeping system every transaction every transaction has double effect. हर ट्रांजेक्शन के डबल इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है? Which keeps which keeps both the sides both the sides equal. ये कहता है हर ट्रांजेक्शन के कितने इफ़ेक्ट होते हैं? कोई भी पूछेगा डबल एंट्री किसके बारे में बात करता है? जी डबल इफ़ेक्ट के बारे में बात करता है, ठीक है? आपने हमेशा ये बात याद रखनी है। और वो डबल इफ़ेक्ट का क्या रोल होता है? वो दोनों साइड को इक्वल रखता है, ठीक है? सर ये दोनों साइड बोथ साइड्स का मतलब क्या है? बेटा ये है एलएचएस और आरएचएस और अकाउंट के अंदर। एलएचएस आरएचएस तो पता होगा ना left hand side right hand side और अकाउंट्स के अंदर इसी को हम बोलते हैं debit side and credit side. तो इसका मतलब डेबिट क्रेडिट साइड कुछ नहीं है, सिर्फ़ यही है, लेफ़्ट साइड को डेबिट साइड, राइट साइड को क्रेडिट साइड, ठीक है। इसकी डेप्थ, इसके ऊपर जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो हम आगे से आगे आने वाली क्लासेस में सीखेंगे। और अब हमारा चैप्टर शुरू होने वाला है नेक्स्ट क्लास के अंदर, Accounting क्वेश्चन टेन मार्क्स का चैप्टर है और बहुत मजे से कवर करेंगे। और वो क्या कहता है, बस इतनी सी तो बात कहता है कि हमारे बिजनेस में जो एसेट्स हैं वो कैपिटल और लायबिलिटीज के इक्वल है। मतलब अगर मेरे पास दस लाख रुपए के एसेट्स हैं, छह लाख मैंने अपना डाला हुआ है, तो मतलब बाकी पैसा चार लाख रुपए उधार का है, मैंने किसी और से लेकर डाला हुआ है। क्लियर है? Any doubt in it?
No doubt sir.
No sir.